Nayan Ias में आप लोगों का स्वागत है। gk gs के टॉप 25 प्रश्नों को देखेंगे जो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए बढ़ते हैं पहले प्रश्न की तरफ। हमारा पहला प्रश्न है, एक राज्य के मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? निर्वाचित विधानसभा सदस्य, दल का अध्यक्ष, राज्यपाल और राष्ट्रपति। तो मुख्यमंत्री की नियुक्ति जो है राज्यपाल करता है। ऑप्शन क्या होगा? सी। और यह जो है अनुच्छेद अनुच्छेद 164 के तहत करता है। और मुख्यमंत्री इस्तीफा भी किसको देता है? राज्यपाल को भी इस्तीफा देता है और बहुमत दल के नेता को राज्यपाल मुख्यमंत्री नियुक्त करता है। चलिए अब बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की तरफ। भारतीय नागरिक नागरिकों के मौलिक कर्तव्य हैं। ए है ग्यारह, बी है पंद्रह, सी है बीस, डी है असंख्य। तो यह है ग्यारह, वर्तमान में ग्यारह मौलिक कर्तव्य हैं। बयालीसवां संशोधन उन्नीस उन्नीस सौ छिहत्तर के तहत उन्नीस सौ छिहत्तर में एक दस मौलिक कर्तव्य जोड़े गए थे और छियासीवां संशोधन 2002 में यह जो है ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य जोड़ दिया गया था। और यह छियासीवां संशोधन किससे था संबंधित? शिक्षा से शिक्षा के अधिकार से संबंधित था। तो दूसरा इसका उत्तर क्या होगा? ग्यारह मौलिक कर्तव्य वर्तमान में बने हुए हैं। ऑप्शन क्या है? ये होगा। तीसरा क्या है? विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? बारह मार्च को, पंद्रह मार्च को, इक्कीस मार्च को और डी क्या है? सात अप्रैल को। तो उत्तर क्या होगा इसका? सात अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। बाईस अप्रैल को, बाईस अप्रैल को पृथ्वी दिवस मनाया जाता है। तो इस तरीके से आपको जो है आपको दिवस याद करने पड़ेंगे। एक क्वेश्चन इसमें बनते हैं। एक मई को मजदूर दिवस मनाया जाता है। यूएनडीपी संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम का मुख्यालय कहाँ है? ए है जिनेवा, बी है वियना, सी है न्यूयॉर्क और डी है पेरिस। तो आपको फटाफट से उत्तर इसका बताना है। इसका उत्तर क्या होगा? सी, न्यूयॉर्क में है। यूएनडीपी जो है मानव विकास रिपोर्ट, मानव विकास रिपोर्ट जारी करता है। अब क्वेश्चन कई बार आता है मानव विकास रिपोर्ट कौन जारी करता है? तो ये यूएनडीपी के द्वारा जारी होता है और न्यूयॉर्क में इसका मुख्यालय है। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग पूजा करते थे ब्रह्मा की, विष्णु की, सी है पशुपति की, डी है इंद्र और वरुण की। तो इसका उत्तर क्या होगा? इसका उत्तर होगा सी, पशुपति की पूरा पूजा करते थे। बिग बैंग सिद्धांत निम्नलिखित में किसका व्याख्या करता है? ए है धरती का उद्भव, बी है समुद्र का उद्भव, सी है तारामंडल का उद्भव और डी है ब्रह्मांड का उद्भव। तो इसका उत्तर होगा डी, ब्रह्मांड का उद्भव का बिग बैंग सिद्धांत जो है व्याख्या करता है और ये सिद्धांत दिया था लेमेटर ने, लेमेतर ने दिया था। ये सिद्धांत किसका दिया था? लेमेतर ने। भारत की खोज पुस्तक किसने लिखा था? तो यह जो है जवाहरलाल नेहरू का लिखा हुआ है। ऑप्शन क्या होगा? सी है। निम्नलिखित में से किसको सम्राट अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए श्रीलंका भेजा था? तिस्य है, बी है तीवर, सी है महेंद्र और संघमित्रा, डी है दशरथ। तो इसका उत्तर होगा सी, महेंद्र और संघमित्रा। कंप्यूटर में कंप्यूटर में डाटा का सबसे छोटा मात्रक यूनिट क्या है? ए है किलोबाइट, बी है बाइट, सी है बिट, <clears throat> डी है मेगाबाइट। तो इसका उत्तर क्या होगा? इसका उत्तर होगा सी, बिट होता है। एक बाइट बराबर आठ बिट होते हैं, तो इसलिए इसका जो है बिट उत्तर होगा। उपराष्ट्रपति का मुख्य कार्य क्या है? राज्यसभा के बैठकों का सभापतित्व करना, बी है प्रधानमंत्री को सलाह देना, सी है राष्ट्रपति को सहयोग प्रदान करना और डी है मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति करना। तो उपराष्ट्रपति का मुख्य कार्य जो है राज्यसभा की बैठकों का सभापतित्व करना है। लेकिन इसका दूसरा कार्य क्या है? अगर राष्ट्रपति का पद रिक्त हो तो उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति का कार्यभार संभालेगा। अगर दोनों भी रिक्त होंगे तो क्या कौन संभालेगा? मुख्य न्यायाधीश संभालते हैं। तो वर्तमान में इसका उत्तर क्या है? ए होगा, राज्यसभा के बैठकों का प्रतिनिधि सभापतित्व करना। राष्ट्रीय विकास परिषद का मुख्य संबंधन होता है योजनाओं के अनुमोदन से, ए है, बी है ग्राम विकास परियोजना योजना के क्रियान्वयन से, सी है विकास परियोजनाओं के निर्माण से और डी है केंद्र राज्य वित्तीय संबंध से। राष्ट्रीय विकास परिषद का संबंध किससे है यह आपको बताना है। यह है योजनाओं के अनुमोदन से, ये होगा इसका उत्तर। राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन जो है उन्नीस सौ बावन में हुआ था, एनडीसी का गठन। और नीति आयोग का गठन जो है एक जनवरी एक जनवरी उन्नीस सौ पंद्रह में हुआ था। ये डेट पूछता है, एक जनवरी उन्नीस सौ पंद्रह नीति आयोग वर्तमान में है। तो इस तरीके से चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। किस मुगल बादशाह के मकबरे में मकबरे में गुंबद का गुंबद का निर्माण नहीं किया गया है? ए है बाबर, बी है हुमायूं, सी है अकबर और डी है शाहजहां। तो इसका उत्तर क्या होगा? सी, अकबर के मकबरे में गुंबद का निर्माण नहीं किया गया है। अकबर का मकबरा कहाँ है? सिकंदरा में अकबर का मकबरा है। वीडियो को पॉज करके आप जो है नोट भी कर सकते हैं, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सारे टॉप क्वेश्चन दिए गए हैं, इसको नोट डाउन करके उत्तर लिख लीजिए, आपको काम आएगा।
जब सिंध का विलय हुआ था उस समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? ये है लॉर्ड एलबनरो, ऑकलैंड, हार्डिंग प्रथम, हेस्टिंग्स। तो इसका उत्तर होगा लॉर्ड एलबनरो। लॉर्ड एलबनरो सिंध का विलय हुआ था उस समय भारत का गवर्नर जनरल था। उन्नीस सौ अठारह सौ तैंतालीस, अठारह सौ तैंतालीस और चौवालीस में ये गवर्नर जनरल थे भारत के। सविनय अवज्ञा आंदोलन अंतिम रूप से कब वापस लिया गया था? पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ तैंतीस को, इकतीस जुलाई उन्नीस सौ चौंतीस, पाँच मार्च उन्नीस सौ इकतीस और अप्रैल उन्नीस सौ चौंतीस। सविनय अवज्ञा आंदोलन जो है अप्रैल उन्नीस सौ चौंतीस में पूर्ण रूप से अंतिम, अंतिम रूप से कब वापस लिया गया था? तो उन्नीस सौ चौंतीस में अंतिम रूप से वापस लिया गया था। दो चरण हुए थे इसके, एक जो है इकतीस तक चला था, दूसरा जो है बत्तीस से चौंतीस के बीच में चला था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। संविधान के उपबंधों के तहत किस प्रकार से भारतीय नागरिक की नागरिकता समाप्त हो जाती है, हो सकती है? नागर त्यागने पर, पर्यावसान पर, वंचित किए जाने पर और सभी। तो इसका उत्तर क्या होगा? डी, सभी पे होता है। और भारत में नागरिकता प्राप्त करने या छोड़ने के लिए अनुच्छेद पाँच से ग्यारह के बीच में वर्णन किया गया है और कौन सा भाग है? यह भाग दो में वर्णित है संविधान के। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। अनुच्छेद पच्चीस से अट्ठाईस, यह होगा पच्चीस से अट्ठाईस के अंतर्गत प्रदत्त धार्मिक अधिकार पर राज्य किन आधार पर प्रतिबंध लगा सकता है? लोक व्यवस्था, सदाचार, स्वास्थ्य और इनमें से सभी। तो इसका क्या उत्तर होगा? डी होगा, सभी। राष्ट्रपति पद पर कार्यवाहक राष्ट्रपति के अलावा सबसे कम अवधि तक पद पर बने रहने वाले राष्ट्रपति कौन है? ए है वीवी गिरी, बी है जाकिर हुसैन, सी है फर्रुख, फर्रुख, फखरुद्दीन अली अहमद और डी है नीलम संजीव रेड्डी। तो इसका उत्तर क्या होगा? जाकिर हुसैन उत्तर होगा। भारत में राष्ट्रपति, भारत में एक राष्ट्रपति होगा, अनुच्छेद बावन में वर्णन किया गया है और अनुच्छेद छप्पन में राष्ट्रपति का कार्यकाल का वर्णन किया गया है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अनुच्छेद जरूर याद करिएगा, ये क्वेश्चन अनुच्छेद से रहता है। स्प्रूस फर तथा पाइन के वृक्ष मुख्यतः किस प्रकार के वनों में पाए जाते हैं? ए है मानसूनी, बी है भूमध्यरेखीय, सी है भूमध्यसागरीय और डी है टैगा। तो इसका उत्तर क्या होगा? डी टैगा होगा। चैनल को यदि सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक कर दे, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। ऋग्वेद में श्लोक संहिता, श्लोक सविता से भी संबंधित है। सविता का अर्थ किस देवता से है? ए है इंद्र, बी है वरुण, सी है सूर्य और डी है पवन। सविता का जो है वर्णन किया गया है सूर्य से है, सी उत्तर होगा।
ऋग्वेद जो है सबसे पुराना वेद है और इसमें दस मंडल दिए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। लाला लाजपत राय किसके विरुद्ध प्रदर्शन कर रहे थे जब वे पुलिस के बर्बरता के शिकार हुए? ए है रॉलेट एक्ट, बी है मार्ले मिंटो सुधार, सी है पिट्स इंडिया एक्ट और डी है साइमन कमीशन। तो इसका उत्तर होगा डी, साइमन कमीशन के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे थे जब वह पुलिस के बर्बरता के शिकार हुए थे। इसका विरोध इसलिए हो रहा था क्योंकि एक भी इसमें, इस कमीशन में एक भी भारतीय सदस्य नहीं था, इसलिए इसका विरोध भारत में किया जा रहा था। और यह उन्नीस सौ सत्ताईस की बात है, पूछता है ईयर कब की, कब का है, तो उन्नीस सौ सत्ताईस में साइमन कमीशन भारत आया था। बाउल लोक नृत्य का के साथ कौन सा प्रदेश संबंधित है? ए है गोवा, बी है कश्मीर, सी है पश्चिम बंगाल और डी है मेघालय। इसका उत्तर क्या होगा? पश्चिम बंगाल। बाउल जो है पश्चिम बंगाल का है। जैसे कि गरबा, गरबा कहाँ का है? गुजरात का है, गुजरात का है। घूमर कहाँ का है? लोकनृत्य यह राजस्थान का है। इसी तरह से कि बाउल कहाँ का है? पश्चिम बंगाल का है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। प्रजा समाजवादी पार्टी का संस्थापक कौन था? ए है जयप्रकाश नारायण, बी है विनोबा भावे, सी है एम एन राय और डी है मोरारजी देसाई। तो इसका उत्तर क्या होगा? ए जयप्रकाश नारायण थे, जिन्होंने प्रजा समाज पार्टी का संस्थापना किया था और इन्होंने हजारीबाग जेल से छूटने के बाद नेपाल में जाकर के आज़ाद दस्ता का आज़ाद दस्ता नामक संगठन बनाया था। और किस जेल में बंद कर दिया गया था? उन्नीस सौ बयालीस में हजारीबाग में बंद कर दिया गया था। इनको पूछा जाता है कई बार। पश्चिमी घाट की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? ए है कुद्रेमुख, बी है भोर, सी है महादेव, डी है कोंकण। पश्चिमी घाट की सबसे ऊंची चोटी जो है क्या है? कुद्रेमुख है। पश्चिमी घाट को सह्याद्री के नाम से भी जानते हैं। और पश्चिमी घाट में मेन जो है तीन दर्रे हैं, उसको याद कर लीजिएगा, पालघाट, थालघाट और भोरघाट। वह किससे जुड़ता है ये आप सर्च करके बताएंगे कमेंट बॉक्स में। पालघाट, थालघाट और भोरघाट को याद करिए, क्वेश्चन पूछता है वो कहाँ से किसको जोड़ता है, इसको याद करना है आपको। शांति निकेतन की स्थापना किसने किया था? ए है देवेंद्रनाथ ठाकुर, बी है रविन्द्रनाथ टैगोर, सी है राजा राममोहन राय, डी है मानवेंद्र नाथ राय। इसका उत्तर क्या होगा? शांति निकेतन का स्थापना जो है, शांति निकेतन की स्थापना बी रविन्द्रनाथ टैगोर ने किया था।
भारत में कितने राज्य समुद्र को नहीं छूते हैं? ए है बारह, बी है पंद्रह, सी है उन्नीस और डी है चौदह। यह जो है इसका उत्तर होगा सी, उन्नीस राज्य जो है समुद्र को नहीं छूते हैं। और समुद्र को छूने वाले कितने राज्य हैं? नौ जो है राज्य जो है समुद्र को छूते हैं। सबसे ज़्यादा तटीय, सबसे ज़्यादा बड़ा समुद्र को तट से कौन सा छूता है? गुजरात छूता है। सर्वाधिक तटरेखा इससे गुज-, गुजरात की समुद्र से मिलती है। और नौ उन्नीस राज्यों की समुद्र से बिल्कुल भी नहीं मिलती है, नौ राज्यों की मिलती है समुद्र से। चलिए आप जो है पच्चीस टॉप क्वेश्चन को देख लिए हैं। वीडियो की हंड्रेड वीडियो की सीरीज चल रही है, आप प्लेलिस्ट में जाकर के वहाँ से gk gs में जाकर के आप जो है वीडियो को देखते रहिएगा। आपकी हंड्रेड वीडियो का जो सीरीज चल रहा है यहीं से क्वेश्चन पूछे जाएंगे जाएंगे। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। चैनल को यदि सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को लाइक कर दे, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दे ताकि अन्य लोगों को भी इसका लाभ मिले। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।